नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel tips and tips पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं पेंशनर और Family Pensioners की पेमेंट ऑफ arrears, arrears के बारे में हम यहाँ पे जानकारी देंगे। तो नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो यहाँ जो नोटिफिकेशन में सब्जेक्ट मेंशन किया है, payment of arrears to pre, pre 2016 pensioners, family pensioners on account of revision of family pension या फिर पेंशन विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जनवरी 2016। तो यहाँ मेंशन किया है, the governor Himachal Pradesh is pleased to order that 20% of the pension, family pension arrears with effect from 1 January 2016 to 31 January 2022 accrued to pre 2016 pensioners, family pensioners on account of revision of family pension with effect from 1 January 2016 may be paid subject to ceiling of rupees 50,000 in the month of September 2022 after making necessary adjustments. तो यहाँ पे कुछ, अ, इसमें ये, ये मेंशन किया है कि जो, अ, पेंशनर्स या फैमिली पेंशन है, जो उनका एरियर बनता है 1 जनवरी 2016 से 31 जनवरी 2022 तक, किन पेंशनर्स का जो 2016 प्री मतलब 2016 से पहले के जो पेंशनर्स हैं उनका जो एरियर बनेगा उस एरियर का, उस एरियर का कितना मिलेगा उनको, या तो मिलेगा 20% और या फिर मिलेगा और या फिर इसका जो मैक्सिमम मिलेगा 50,000। इसका मतलब यह हुआ कि अगर जो एरियर बन रहा है टोटल उसका 20%, अ, 50,000 से ज़्यादा है तो 50,000 से ज़्यादा जो अमाउंट होगा वो नहीं मिलेगा, तो, अ, मैक्सिमम जो मिलेगा 50,000 ही मिलेगा। तो ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के रूप में मिलेगा। तो first, second, third, fourth instalment of interim relief already paid by department of office, तो मतलब कि जो I R interim relief, अ, पहले जो जारी कर दी गई है, जो पे कर दी गई है, उसे भी एडजस्ट कर दिया जाएगा इस एरियर में। तो यहाँ ये भी मेंशन किया गया है कि जो पहले पे की गई है I R और, अ, डी ए रिलीफ, तो इंटरिम रिलीफ और डी ए रिलीफ जो पहले ऑलरेडी पेड कर दी जा चुकी है, अगर वो जो अमाउंट है इस, अ, डी ए अमाउंट से ज़्यादा बनता है तो उसे नेक्स्ट जो, अ, इंस्टॉलमेंट होगी जो एरियर की उसमें एडजस्ट किया जाएगा।
इसके साथ ही दोस्तों ये दूसरी नोटिफिकेशन भी आज ही की डेट में जारी की गई है, जिसमें देखो सब्जेक्ट जो है payment of arrears to post 2016 retirees on account of pension, family pension and gratuity with effect from 1 जनवरी 2016। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर वन में मेंशन किया गया है कि जा जो arrear of pension and family pension का जो भी एरियर बनता है उसका उसका ट्वेंटी परसेंट पे किया जाएगा और मैक्सिमम जो वैल्यू रहेगी फिफ्टी थाउजेंड रहेगी। अगर फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा रहती है तब भी मैक्सिमम वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड ही पे की जाएगी एज फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। और किनको पे की जाएगी? Those government servant who had retired और डाइड इन हार्नेस और ऑन और आफ्टर एक जनवरी 2016 और shall be paid in the month of September 2022। तो सितंबर 2022 में ये एरियर मिल जाना है। और पॉइंट नंबर टू की बात करें तो यहाँ भी 20% of arrear of gratuity in respect of government servant who had retired और डाइड इन हार्नेस ऑन और आफ्टर एक जनवरी 2016। तो ये जो ग्रेचुटी का जो एरियर है वो भी 20% ही मिलेगा एज फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। और दोस्तों इस केस में भी जो पॉइंट नंबर थ्री में यही बताया गया है कि जो आईआर और डीए रिलीफ पहले से प्रदान किए जा चुके हैं उसके उसको भी इस एरियर में एडजस्ट किया जाना है। अगर इन केस जो अभी एरियर बनेगा ट्वेंटी परसेंट या मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड, तो जो आईआर ऑलरेडी पेड की जा चुकी है उसका अमाउंट इस एरियर के अमाउंट से ज़्यादा है तो उसे फिर एडजस्ट किया जाएगा नेक्स्ट एरियर में। तो नेक्स्ट जो इंस्टॉलमेंट आएगी उसमें एडजस्ट किया जाएगा जो आईआर और डीए रिलीफ ऑलरेडी पे की जा चुकी है। तो यहाँ पे देखिए first, second, third and fourth instalment of interim relief already paid on the basic pension and basic family pension. तो बेसिक पेंशन और बेसिक फैमिली पेंशन की बात कर रहा है, उस बेसिक पेंशन और बेसिक फैमिली पेंशन के ऊपर जो आईआर ऑलरेडी पेड की जा चुकी है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ इंस्टॉलमेंट इसमें दी जा चुकी हैं, तो उनको एडजस्ट किए जाने की यहाँ पे बात की गई है।
तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।
Audio Jungle.